कि आप लोग हमेशा देखते रहते होंगे कि सयुक्तराश्ट या यूएन उनाइटिड नैसंस में सुधार करने की बात की जाती आईती है और भारत इस मुद्धे को हमेशा उठाता रहा है और हाल ही में आपने देखा है कि भारत आट भी बार आयस्थाई सदस भी चुना गय दे देता हूँ वैसे आपका याद रखी हम लोगोंने बहुत दिस्तार से जितने भी आपके राष्टी और अंतराष्टी संगठन है उनके बारे में बात कर चुके हैं तो महत्कूर्ण संगठनों की नाम से पिले लिट सूची बनी हुई है उसमें सभी ही आपकी खिलास न 145 को और आप सभी लोग जानते होंगे कि 24 अक्टूबर को सयुक्तराष्ट दिवस भी मनाई जाता है ठीक है इसके सदस्तों की बात करें हम लोग तो 113 में सदस्त हैं और दो निरीक्षक देश भी इसमें सामिल किये हैं इसके अगर हम लोग मुख्याले की बात करें तो इस इसके पिर्मुक भाग हैं किसने 6 कौनकों से एक देखते हैं आप लोग महासवा दूसरा सुरक्षा परिशत तीसरा है आरतिकेवन सामाजी परिशत चौत्रा है आपका नियाय परिशत फर देखते हैं अंतरष्टिय नियाले और फिर आप देखते हैं सची बाले ठीके यह क प्रमुक छेत्रिये केंदों की अगर हम बात करें, तो इसका आपको नेरोभी केंद्या में देखने को मिलेगा, आदिस अबाबा इथोफिया में, निवार्ग अमेरिका में, सैंटियागो चीली में, बैंकोफ थाइलेंड में, जेनेवा स्विजलेंड में, बेना ओस्टिया म दा है नीदलेंड में, बेरूर लेवनान में, एक प्रमुक इसके क्या है, चेत्रिये केंद हैं, या कारियाल है भी कह सकते हैं, तो एक आपका ओबर्विव है यूएन का, अब बात करते हैं इस आड़िकल की बारे में हम लोग, सैयुक्तराठ यानिकी यूनाइटिड नैसं प्रोकने में सफल रहा, हाला कि किस भी सदी का विस्तर उस बीस भी सदी से बहुत अलग है, और कई नई समस्याओं और वास्तरिकताओं का सामना कर रहा है, वर्त्मान मानवी यह आर्थिक नुकसान COVID-19 महामारी से जोड़े हैं, जोड़े हुए हैं, जिसकी तुलना पिरमो के उद्दों से की जाती है, और यह बेरोजगारी 1929 की महामणी के बाद से किसी भी समय से बद दर है, अभी जो बेरोजगारी आप देख रहे हैं, च्छाही हुई है, हमारे देश में भी आप देख रहे हैं कि मुद्दा उठा गवे बेरोजगा, तो 1929 में जो महामंदी थ इसने बहु पक्षिये सेटराष्ट पेनाली से सम्मंधी चनोतियों पर रिकास डाला है इसके अलावा इस स्तिति में ट्रांस नेस्नल यानि की उधारेन के लिए आतंगवाद, सामोहिक्त बिनाज, महामारी, जिलवाई संकट, साइवर सुरक्षा और गरीवी के हतियारों के चनोतियों की संख्या में विधी की एक सामन प्रिवित्ती रही है, सायुक्त राष्ट को बहु पक्षिये बिस विवस्था का प्रिदीक होने की कारण बैस्विक, मुद्दों से निपटने की अधिक आवज सकता है, इसलिए सायुक्त राष्ट में सुधार इवं बहु पक प्षवात के विरोज चनोदियों की बात करें, तो नए सीतियुद्ध का उदा है, एक और अमेरिका, दूसरी देख रहे हैं कि चीन, कि वी संगर्स और दूसरी और चीन तथा रूस के भी पश्चिमी पूर्प संगर्स एक नई वास्तिकता बन गई है, चीन और जो भारत के वीच ब्याबार योद्ध चला है एक तरह से, इसे सीत योद्ध 2.0 यानि की दुदिय सीत योद्ध भी कहा जा रहा है, समाझ रहे हैं, बिभाजीत पश्चिम, योद्ध के बाद के गठ जोड़ों के वाबजूद कई वैस्विक मुद्धों पर, अमेरिका और उसके की आस्विकिती, ट्रम्ब की अमेरिका पश्च बिदेश नीती के केंद में है, सहुद्ध राष्ट की आपरभावीता की बात करेंगा हम लोग, तो सहुद्ध राष्ट कोरोना वायरस के वैस्विक संकट पर परभावी ढंग से पिती क्रिया देने में आसमर्थ यानि की फ लगाती हुए इससी बाहर हो गया है, एक बात और आपको बताते हुँ, इसमें पांच इस्थाई सदस होते हैं, क्या है, कि आप देखेंगे इसमें कि एक आप वो सुनते होंगे, क्या सुनते हैं, सुरक्षा परिशद, इसमें आप देखते हैं कि पांच आस्थाई सदस, पांच 27 सदस और दा 10 सदस तो कुल मिला कर कितने 15 सदस होते हैं इसमें तो 27 सदस की बात करें तो चीन, रोज, फ्रांस, यूके और यूएसे ठीक है इन्हें बीटो का पावर मिला गुए है कहने का सीरह सब मतलब भीटो का कि अगर कोई पुख भी प्सतव आता है उसके पक्च में 4 तेस है और बीपक्च में एक भी देस होगा तो वो पिस्ताव पास नहीं होगा अगर किसी पिस्ताव के आपको पास करना है तो पांचों सदस्तों को सहमत होना चाहिए समझ रहें और जो 10 आईस्थाई से 10 होते हैं तो इनकरकारकाल दो वर्स के लिए होता है कितने दो वर्स के लिए भारत अभी आपने देखा है कि 8 भी बार चुना गया है 21-22 के लिए इससे पहली बता हूं तो 1950-51 में चुना गया था उसके बाद आप 2021-22 के लिए चुना जा रहा है अब बात करते हैं सयुक्तराष्ट सुधार के छेत्त में की बात तो UNSC की कमी सयुक्तराष्ट सुरक्षा प्रिशद अंतराष्टी इसतर पर सांती और सुरक्षा बनाए रखने की प्रात्मिक जिम्मेदारी के साथ सयुक्तराष्ट की मुख्य कारीकारी संस्ता है हाला कि UNSC के पांच इस्थाई सदस्वं द्वारां वीटो सकतियों का उकोयोग ससक्त संगर्स के पीडितों के लिए बिनासकारी पढ़िडामों की परवा किये विना उनके भूराजनेतिक हितों को किनारी करते हुए करने हितों एक उकरन की रूम में इसका उपयोग करते है जैसा कि Syria Iraq आदी में देखा जा सकता है इसके वे आपने अभी कुछ समय पहले देखा होगा कि मसूद अजार आतंग वादी सूची में डाला था तो उस पर क्या करता था कि चीन हमेशा हरभार क्या कहता था वीटो पावर कर देता था लेकिन बाद में आपने देखा है कि थ इसके अलाबा यह आज यह आज की सेंड और आर्थिक सक्ती के वित्रण को पितिविंबित नहीं करता है और ना ही एक भौगलिक संतूलन को इस पेकार 15 सदस्तिय सुरक्षा परिशत की सरजना अधिक लोगतांत्रिक और पितिनिदी होनी चाहिए भारत जर्मनी बिराजील और जापान ने मिलकर जीपोर नामक सुमू बनाया है यह देश सयुक्तराष्ट पुरक्षा परिशत की इस्थाई सदस्ता के लिए एक दूसरे का समल्थन भी करते हैं महासभा सुधार की बात करें तो सयुक्तराष्ट महासभा केवल गैर बात्रिकारी सिफार्शन कर सकती है जो सयुपतराष्ट के आपरभाव का एक और कारण ततों सयुक्तराष्ट सुधार का एक और मत्कून मुद्दा है सहीवत्राष्ट निकायों की आर्थिक और सामाजिक परिशत ने आलूचना की है क्या है आईएमफ और विस्व बैंक जैसी संस्थाओं के प्रभाव की तुल्ला में कम प्रभावी हो गया है जिन में लोगतांदरी पिक्रियाओं पार्दजता और जवाबदेगी का आभाव है सहीवत्राष्ट का विद्धिय संकट की अगर बात करें यह कहा जा सकता है कि सहीवत्राष्ट के पास करने के लिए बहुत कुछ है लेकिन इसके पास बहुत कम पैसा है क्योंकि यह कई सहीवत्राष्ट की अनिच्छा के कारण समय पर उनकी यगदान का वुपतान करने के लिए एक इस्थाई बिद्धिय संकट में है जब तक सहीवत्राष्ट की बजट में कमी बनी हुई है तब तक यह परभावी नहीं हो सकता है एक बात और आपको बताऊंगे है कि देखिए इसका जो भी बजट होता है जो भी पैसा आता है जो भी इसके पास वो क्या रहती है कि इसके सदस ही देते है और आप जानिए कि अगर अधिक देगा इसमें यगदान तो अमेरिका की तरफ इसका जुखाओद देखा जाता है फिर चाइना अगर इसमें जैना जमा करता है या देता है सिदान तो उसकी तरफ भी इस तरह जुखाओद देखा गया है सेटराष्ट सांतीछा अवियानों में सरचनात्मक कमी है आलाकि अंतराश्टी अभ्यापार, अर्धसास्ट और मानवधिकारों को प्रभावीत करने वाले अंतराश्टी कानून संधियों की बड़ी संख्या बहुत प्रभावी सावित वी है, बलकि उपयों को पिती बंदित करने वाले कानून कम हुए है। इस पेकाल सरिक्तराष्ट सांथी की अभ्यानों के लिए सरचना अत्मग सुधार करने की आवस्त्ता है सरिक्तराष्ट पेनाली और आंगी की राय में भारत की अगर भूम क्या की बात करें तो UN, SC के आविवस्तित होने के बाब भारत ने एक नए अंतराष्ट की आर्थिक आदिश के लिए विक्टन और निरस्ति करन से स्वयम का एक बहु पक्षिये एजिंडा भीक्सित किया है इसके लिए काफी राजनितिक समर्थन जुटाया है यह वर्तमान में वैस्विका कृति को आकार देने की संभावना को रेखांकीत भी करता है UN SC में सुधार की वगात करें तो जैसा कि सहिप्तराष्ट के पूर्व महासचिम ने उलिक किया है कि सुरक्षा परेशत के सुधार की बिना सहिप्तराष्ट का कोई भी सुधार पूरा नहीं होगा इसलिए UN SC के विस्तार के साथ ही नियाय संगत पितिने दित भी वांचित सुधार की परेखलतना करता है हाला कि यह सहिप्तराष्ट सुधार का सबसे चुनौती पूर्ट पहलो होगा क्योंकि आम तोर पर पांच सदस इस्थाई सदसों द्वारा किसी भी मातपूर परिवतन को रोकने के लिए अपनी सक्ती यानि की बीटो पावर का उपयोग करते हुए दिरोध किया जाता है एक तरह से ऐसा होना चाहिए थे कि देखिए आप पांच हैं तो तीन जिसके पक्च में होंगे या चार जिसके पक्च में होंगे उस पिस्ताव को पास कर देना चाहिए था लेकिन आप सोचिए कि केवल एक अपनी मतलब लालच के लिए भी अगर उस पर सहिमत नहीं है तब भी वो पिस्ताव पास नहीं होगा ये तो बड़ा मतलब एक तरह से बेदभाव है आप समझेए खुल सईवतराष्ट सुधारों के लिए अन बहुपक्चि मंचों के साथ जुडाव की बात करें तो सईवतराष्ट के वित में सुधार के लिए कि संभावी समाधार में एक आंध्रिक निदी या फिर यहां तक की विस्वकर की स्थाबना कर सकते हैं राष्टी हित और बहुपक्चबाद को संतुलित करना खासकर रहसे समय में जब चीन ने सीमा पर आक्रमक मुद्रा अपनाई है और भारत की बहुपक्चबाद कमों कुद देश अपनी छेत्री अखंडता सुनिश्चित करना होगा एक बात याद रखिए कि चाइना की सीम के लिए बहुपक्चबाद का लाव उठाया जा सकता है जैसा कि क्वाइट देशों के साथ गटवंदन करना या भारत में सीमा पार आतंकबाद को रोकने के लिए पाकिस्तान पर दबाव बनाने के लिए एपटी एप जैसे तंद के साथ काम करना इसके अलावा गूट नि के बाहर नियम बनाने का काम होता है तो नए नियम बनाना भारत के लिए नुकसान दे नहीं है लाश्ट में क्या कह सकते हैं लोग कि इतियास बताता है कि महामारी संकीन स्वास से ऊपर उठने के लिए उत्फेरित करती है इसे वर्स 1648 में पीस औप बेष्टेपिलिया में बुर्स में संबीलनों और वर्स 1940 में सैन फ्रांसिसकों संबीलन में परीलक्षित किया जा सकता है और वरतमार महामारी संकट के समान ही जो विस मामलों में विवर्तनी के बदलाव का कारण बन सकते हैं इसके अलावा बैसे एक मुद्दों को देखते हुए आज विसको पहल सेटराश्ट में सुधार करना आवसक है इस अंदर मैं भारत को अपनी पिणाली में बहुत आवसक सुधार लाने के लिए UNST के अपने गैर इस्थाई सदस के अंगले दो बरसों का प्विव करना चाहिए 21 और 22 कर ठीक है तो यह है पूरी कहानी मैं जो मुद्दा कहां फस है हमारे मतलब आप समझेए अभी हमारे रिष्टे सबसे बुरे चल रहे हैं चाहिने सी तो कोई भी अगर हमारे पक्ष में भी पिस्ताव पास करना होगा तो वो बीटो पाबर कर देगा हमें रोक देगा या अन्य किसी देश को ले सकते हैं किसी भी देश के मामले में अब दाधा गईकोई है चलिए से याद रखिए हो इसिके बारे में संगटनों के बारे में हमेज़ा याद रखा करीएगा क्योंकि संगटनों से देपताओं कि प्रलेलिम समय हमेज सकुस्चंस बनते रहे हैं ठिकने और एस संगटन जो-जो रिबोर्ट जारी करता है उन्हें याद रखना है आपको